आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार के समर्थन में बोले तेजसु यादाव कहा विबक्षी एक जुटता में अब देर नहीं करनी चाहिए कि सियम योगी ने वित्रित किये नियुकती पत्र भोले छह वर्शों में साड़े पांस लाग से ज्यादा युवाओं को दीन उकरी वर्ड बॉक्सिंग चेंपियंसिप के फाइनल में पहुंची निकह जरीन सिल्वर मिडल हुआ पक्का मिनट में करोना के तीन नए केस मिले एक बज़र्ग मरीज अस्पताल में बढ़ती नमस्कार आप देखने हैं प्राइम टीवी मैं हूं मनिश बदोरिया शुरुआत करते हैं उत्तर पिदेश की खबरों से खबर लखना उसे जहां 15 फरवरी को सौमी पसाद मौरिया और हनमान गड़ी के महंत राजुदास के बीच हुए विवात को लेकर सौमी पसाद मौरिया कि अधिवक्ता, दीपाक, यादों ने रिचुदा मौरिया की बता दे कि सौमी पसाद मौरिया ने तारणाश शब्द को लेकर अपती जिताई थी जिसके बाद महंत राजुदास ने स्वामी पसाद मौरिया का सर कलम करने के लिए 21 करोर रुपए की गोशना की गई थी और टीवी चैनल के काइकरम में स्वामी पसाद मौरिया पर हमला भी हुआ था जिसके बाद स्वामी जी ने शासन और प्रशासन के तमाम अलादकारियों से गुहार लगाई है मगर अफ़ाया दर्ज नहीं हुई जिसके बाद मुकिनाईक मजिस्ट्रेट लखनों में मुकदमा दर्ज करने के लिए कहा है कानून वे उस्पा सम्मिदान का जो मकौल उड़ाया जा रहा है इसको दुरुस दिया जा है इसका यह उन्देश समस्ट्रेट यहा रही है कि कोई विजटी कानून वे उस्पा को दरकिनार करके जहां जो चाह रहा है वो ऐसे कर रहा है कोई वेख्ती किसी से छुप दाए तो उसके बादी पार्ट कि अलग अलग कॉस्टिंग करे दे रहा कोई कहरा सर काट के लाओ इतना देंगे कोई कहरा जुबान काट के लाओ इतना देंगे हर चीज की एक प्रक्रिया है प्रासेस में जाइये विदी बे अस्ता के अनुसार आईये ये क्या है कि मतलब किसी ने कुछ किया तो उसके फिरुदाप इस परे करेंगे यह मैं राजुदाश जी कह रहा है और इस दौरान उन्होंने भाच्वा सरकार पर भी निशाना साधा जिसे मुपत करने के लिए राज जी के संगर्श के साथ खड़े हैं तो आज इन मुकदमस को बिरने वाला नहीं है जल्दी से जल्दी लोग खुसाल हो हिंदू मुसल्मान दुबारा से गले मिले जो खाई खोदी है वो खतम हो जाए लोगों को रोजगार मिले थानों में पैसे लेने बंद हो जूटे मुकदमे लिखने बंद हो लोगों को लंगड़ा मनाना बंद किया जाए इन सब के लिए माता से पूजा पाट करके आया हूँ जल्दी से जल्दी ये लोग हटे हैं जिनके घर नहीं बसे हैं इनके वो अपने घर बसाएं जो रंडवे हैं वो अपने साधी बादी करें अपने घर बाले बच्चे पाले आदेन में से रंडवे हैं उनको साधी हुई नहीं है बच्च विधायक आज मुस्कराते हुए नजर आए जाजमो इस्थित महिला के प्लाट पर आगजनी मामले में सपाव विधायक इनफान सोलंकी और गैंगस्टर सातियों की गुरुवार को पूरे दिन MP MLA सेशन कोर्ट में सुनवाई हुई है इस दोरान वादिनी की बेटी कनीज जहना जहरा ने अपनी गवाही दच कराई है पुरे दिन चली जिरह के बाद कोड ने 27 मार्च को सुनवाई के लिए अगली डेट दी है कानपूर में करॉली बाबा विवादों के गहरे में हुए हैं जहां नोड़ा के एक डॉक्टर ने उन पर पिटवाने का रोप लगाया है मार्च पीट के मामले में बाबा से पुस्ताच करने के लिए कानपूर पुलिस की टीम करॉली आश्रम जाएगी इसके अलावा विदुन पुलिस मार्पिट वाले स्थान का मौका मौइना करेगी उत्तर पिदेश के कानपूर में एक स्वेंभू बाबा करॉली बाबा उर्फ संतो सिंग भदौरिया के चमतकार को नोड़ा के डॉक्टर ने चुनौती दे दी जिससे भड़के करॉली शंकर बाबा के समर्थकों ने डॉक्टर के उपर हमला कर दिया इस मामले में एक वीडियो शोशल मीडिया पे वारल हो रहा है जिसमें बाबा और भक्त के बीच भैस हो रही है करॉली बाबा पर कई अपरादी आरोग लग चुके हैं करॉली बाबा के खिलाफ 1992 से 1995 के बीच हत्या समय कई अपरादी मामले दर्ज किये गए हुए इस मामले पर करॉली बाबा ने का कि वो अपने वकील से बात करने के बाद ही अपना बयान दर्ज कराएंगे इस पर पुलिस का कहना है आश्रम उन्हें लिखित में दे कि उनके पास आश्रम में लगे सीसी टीवी की रिकॉर्डिंग नहीं है आपको वीडियो भी दिख्राएंगे कि जो लोग एक दिसी हवन करते हैं और मेरे समझ आते हैं जब मैं देखता हूं और मुझे लगता है यह सब कुछ बेजबाच किया गया है क्या इसे नहीं हवन किया मैं उसका रुपिया वापस कराता हूं लिखा पड़ी में वीडियो भी है उसके पड़ेवे सारे वीडियो मैं उनको रुपाय वापस करता हूं अगर इसके अलावाद ही एक दिसी हवन है कम से कम 10 हवन रोज ऐसे होते हैं जिनसे एक रुपिया नहीं लेते हैं करवली सरकार को लेगा करके देखा जाए तो डाक्टर संतो सिंग बदाउजया कि खिलाप जो है जो एक जो वहां से गाइब है इसकी सूचना जो पहुंची है इसको जो संग्यान में चाहिए और आज देखा जाए जाए जोदर्म के सा रहे ना के बात करते हैं तो कभी किसी कोई सूचिवा करने लित और वैपार की बात रही कोई जो है वो लिया जा रहा है वो देखा जा कही ने कहीं और देखा तो इनके जो पूर में जो है उन्होंने कमेडिया किती है और करो लिए लिबाबा खिलाफ जो है एक टीम पहुंचे यह उतर प्रदेश के जनपत फिरोजाबाद में उतर प्रदेश उध्योग व्यपार मंडल के बेनर तले 50 साल पूरे होने पर 16 जहनती मनाने के अफसर पर उतर प्रदेश उध्योग व्यपार मंडल के प्रदेश अद्यक्ष फिरोजाबाद पहुंचे हैं इस दोरान नगर अद्यक्ष अंबे शर्मा ने उनके आगमन पर सभी वेपारियों के साथ मिलकर टूंडला पर इनका भव सौगत किया जिसके बाद उद्योग वेपार मंडल की तरफ से कुछ शिकायती प्रत भी दिये गए जिसका उतर प्रदेश के इस तर पर जाकर निस्ता यह यात्रा आठ मैं को चाहिए जन्म जैन्टी पर लग्नों में समाथ होगी यह यात्रा पूरे उत्तर प्रेश के हर एक जिले और सभी कस्वों को चुने का काम करेंगी यह वारी जात्रा है जिसके साथ में मांग बद्सी दे रहे हैं उस मांग जो हमारी वैपारी जगे- को करके अप्रेश अप्रेश का मिलानी के लिए खबस सुल्तानपूर से जहां आशा हेल्थ वरकर आशोशेशन उतर पदेश का धरना पदेशन टिकोनिया पार्क में आउजित किया गया है इसके बाद वहां से अपनी मांगों को लेकर पैदल मार्च करते हुए जिलातकारी के लाले पहुंची जहां पर जिलातकारी को समोधित गयापन दिया गया उन्होंने कहा कि जिला अस्पताल में चोड देखने को मिल रहे हैं आई दिन सभी स्टाफ मिलकर घुस्खोरी वाद दलाली किया करते हैं कि लोगों का एक गयापन देना था कुछ समयश्या है थी उसी के वज़े से हम लोगों ने डीम को गयापन देने के लिए आज यहां पर आए थे तिकोनिया पार्क में लेकिन मैडम ना मिलने के कारण हमने वहां पर जो और इस लोग थे उनको दे दिये हैं गयापन और हमार हो जाएगा फिर से न से दूसरा नए अपरियर से चालू हो जाएगा हम चाहते हैं जो हमारे रुके हुए भुक्तान है वो दद्काल कराए जाएं क्योंकि 2,000 रुपए में हमारी आज साएं काम नहीं कर पाएंगी वो भी समय से मिल रहा है जो 2000 रुपर मिल रहा वो भी समय से नहीं मिल रहा है गाजीपूर पुलिस ने सदर कोतवाली छेत में जल निगम कालोनी के आठ मेने पहले लापता हुए दो भाईयों को दिल्ली से बरामत किया बचे दिल्ली में एक बैक कारखाने में काम कर रहे थे जहां से पुलिस ने दोनों बच्चों को बरामत करते हुए बड़ी सवलता असिल की है शारीरी खिंसा की शिकायत इनके द्वारा की गई है एक मनोवैग्यानिक परकरण भी नजर आ रहा है जो सामाजी के रूप से भी आप देख सकते हैं ये पिता और बच्चों के संबंद भी इसमें आ रहे हैं लेकिन पुलिस के दोरा बरामत करके इनने अब विधिक कारवाई करते हुए CW के सामने समक्ष पेस किया जाएगा और कोशिश करेंगे कि माबाप और बच्चे दोनों की कांसिलिंग हो अच्छे कांसिलर से और परिवार आगे चलके खबर हो रही है से जहां पुलिस ने महज 12 गंटे के अंदर आपराण हुए मासूम को इस अगुसल बरामत करते हुए आपराण का खुलासा किया है वही इस मामले में एस पी ने बताये कि इस अपराण करता के पीछे कोई और नहीं बल्कि मासूम का चचेरा भाई शामिल है जिसने अपनी गल्फरेंड के साथ साथियों से मिलकर पूरे प्लान को अंजाम दिया आप लोगों के मैनद विज़े मेरा बत्ता सब्सार में अब चुछे अब भाई वहीं से साड़े में पूने तब बचिके आश्वाजे का आश्वाजी का अश्वाजी जायक हो गया है हम पाता में ड्यूटी को से वहां मारे पास पॉने गया रहे हो यह खबर गई तब चक यहां लोगों ने अप्रयास किया है दर दो देखा जिब नहीं मिला तब करा के हम लोग देख रहे हैं इसके बाद रबाद में पहोना है तब पताचिला का अप्रण के बारा बच के ल किसी को बता हिये गर ने कई टीम्स की साइवलांस की साइवर की रसुजी की अडिशोजी की अधिसाथ के अधीन हमने साथा अडरेस में इंटेलिजन्स गैदर करने के लिए गाम में लगाई तो कि ए चोटा बच्चा कहलते गया था तो प्रतं डिश्टे यही शर्क हुआ क कोई उसको अपने ओंपिदेंस में गया है तो कोई जान पेचान क पच्चा हो सकता है तो एक बहुत हुआ एंपोर्टेंट थू मिला कि इनका एक चाचेरा चाचा है जो उसी दिन सुगा कल ही सुगा गया था जिसको हमने ठ्रेस करना शुडू किया इस यह इनकुकि बहुत को इंसिडेंटल था इस पर काम किया गया देवरिया जन्पत के जिला अधकारी जितेंद पताफ सिंग एवं मुक्ष विकास अधकारी रविंद कुमार ने आज सोदा स्थिद एगरी कल्चर इंशूरेंस कंपनी आफ इंडिया लिम्टेट के जन्पत इस तरी का रहले का ओचक निशन किया है निशन के दुरान उनको कई गंभीर खामिया मिली जिस पर डियम ने गहरी नराज़गी वेड़ करते हुए कंपनी के विरुद करवाई करने के लिए शार्षन को पर्त लिखने का निदेश दिया पता दे कि एगरी कल्चर इंशूरेंस कंपनी आफ इंडिया लिम्टेट जन्पत में प्रहान मंतरी फसल भीमा योजना के अंतरगत नामित कंपनी है कि मेरे द्वारा भी किया जा रहा है और उसके अलावा जो इंशूरेंस कंपनी यहां आवन्पित है अगरी कल्चर इंशूरेंस कंपनी इंडिया लिम्टेट उसका एक कारयले यहां जन्पत्देवरिया में सोलुभार के पास में है इस कारयाले में कोई भी विवस्थाई नहीं है इनका कंप्यूटर बाती समय से खराब है इसके अलावा कंप्यूटर खराब होने के अलावा जो रड़के यहां पर उन्हें काईडलाइन स्क्रीर नहीं है मौके पर कुई आविदन का आउनलाइन का कोई विवस्था नहीं है इसके अलावा जो भी यहाँ पर एक अबलेक होने चाहिए जो बच्चे का खबर कानपूर से जहां थाना गवाल टोली के अंतरगत मकबरा जामा मजजित में पेश इमाम मौलाना अली अबास की अगवाई में मकबरा चौराए से पुलिस कमिशनर का रहले तक जुलस निकाला और पुलिस कमिशनर को मेमोरेडम दिया बता दें कि इन जलूसों में मदर्सा के चात्रों के साथ साथ टीचर भी मौजूद रहे और आप इमामा से हट जाएए मसल आप फैसला कीजिए अगर हम इमामा से हट जाते हैं या वाली साब हट जाते हैं तो अलवशुरा पुब्लिक स्कूल चला है वह फिर बच्चे घरीब बच्चे सीवेसी बोर्ट से जो पढ़ रहे हैं वह स्कूल फिर जाए हम हट जाएंगे तो इसकूल बंद हो जाएगा दोसों बच्चे हैं वह बच्चे कहां जाएंगे शिया जामा मस्जिद मगवरा में उसे संबंदित जो लोग हैं अधिकारीगर्ण मुतवल्ली हैं वह यहां आये थे हमने उन्हें इस बात को साफ कर दिया कि भविश्य में कभी भी छोटे बच्चों को ले करके दुबारा सड़क पर ना आएं और यह बच्चे पढ़ने के लिए या आपके किसी भी एज खबर आये बरीली से जहां नवरातरी के दुरान देवी मंदिरों की साफ सफायों और अस्टमी वा नवमी के दिन रमायल पार्ट कराए जाने को लेकर समितियों का घटन कर दिया गया है बता दें कि जिला अस्टर पर सीडियों तैसिलों में स्टमी और ब्लॉक पर बीडियों की अद्धश्रता में समितियों का घटन किया गया वहीं सांस्किति कायकरों में कलाकारों को बुलाए जाने पर उनको मान दे भी दिया जाएगा इसके लिए शासन स्तर से एक लाग रुपए की राशी दी गई है मंदिर सभी पूरे जिले में अलग-अलग शित्रों का ब्लॉक वाइज चैन विबिन मंदिरों का करके सबसे बाचीत करके जो कारिक्रम हो रहे हैं उसको हम लोग अच्छे ढंग से शासन की निर्देश अनुसार संपन करा रहे हैं खबर औरिया से जहां धर्म बंधन तोड़कर मुस्लिम लड़की की वैदि ग्रिती रिवाज के साथ हिंदू यूवक से शादी हुई है वहीं इस दोरान लड़की ने बताए कि हम अपनी मर्जी से शादी कर रहे हैं और इस शादी में किसी का कोई बे दवाब नहीं है किस तरीके से देखते हैं आपने अपनी स्वेच्चा से साधी की है कोई किसी प्रकार का दबावत नहीं है आप खुछ है रहें किस तरह से देखते हैं आप कोश है इसमें कोई दबावत नहीं है कि का हिंदू है किस तरह से देखती हैं आप यह हम बहुत अच्छे से देखा और इन्होंने लड़की है जो, इन्होंने नम्मा किसी प्रकार से लिया और उससे बात है, कि हमारे आपके गाओं का लड़का है, जिसको हम चाहते हैं, जिने मरने के लिए तयार है, होस्पीटल अचल्दा में यह दोनों नोग वहाँ जोग क लड़का है, आपने मुसलिम धर्मी की लड़की से आपके बेटे ने साधी की है, कैसे देखते हैं आप, आप तो अपने इस तरह से दिखा हैं कि हिंदी जर्म से, तो इन लोगों का प्रेम संबन था क्या, प्रेमी संबन से यह कार हुआ है, कितने दोनों से चला है, अब हम लड़का है जब अब आपस में खुँष हैं तो हम खुँष हैं, कोई दवाव तो नहीं मनायागा है ताजनगरी आगरा में रमजान के पुवित रमहिने को लेकर तैयारिया शुरू हो गई हैं आगरा की शाही जामा मस्जिद में हजारों की संख्या में अकीदत मन नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं और रोजा इस्तार करते हैं और वहीं तरावी की नमाज भी अदा करते हैं इसको लेकर इसलामिया लोकल एजनसी के चेर्मेन मुहमद जाहिद ने मजजिद में तैयारियां पूरी कर ली हैं वहीं DCP सिटी विकास कुमार का कहना है कि पवित नवरात और रमजान के महीने को ले प्रमजान दोनों फेस्टिबल काफी महत्तपुर्ण तेवार हैं वह अभी स्टार्ट हो गए हैं और इसके लिए पुलिस प्रशासन पुरी तरह से मुस्ताइद है सबी जगह हम लोग ड्यूटिया लगाए हैं और हम लोगों ने एक स्कीम तयार किया है जिससे कि जो दोनो धार्मिक अस्थलों पर पुलिस लगाई गई है और पुलिस गस्त भी लगाई जा रही है जो पीट-Tw hypedम होता है दोनों तेहवारों के लिए अलगलों जगों पे उसमताइड ड्यूटिया लगाई गई हैं सभी के लिए पीस कमिटी की मिटिंग की गई है लोगों के निरंतर संपर्ख में हम लोग हैं और हमें पूरा विश्वास है कि सांतिपुन तरीके से दोनों तेहवार गुजरेगा इसलाम का पबित्र महीना कल से यानि 24 तारीक से सुरू होने जा रहा है इस वक्त हम मौझूद हैं आगरा की साही जामा मस्जित पर हमारे साथ कुछ लोग मौझूद है आईए इन से बात कर लेते हैं किस तरीके की इसलामिया लोकल एजनसी की तरफ से बिवस्ताइं की गई है यहां पर नमास पड़ी जाती है और खास नमास तराभी की नमास भी यहां पर आदा की जाती है हमारे साथ मौझूद है मौमद फैसल आई इन से बात कर लेते हैं और देखिए सबसे पहले बात आती है नमास को नमास के लिए जगा पवित्र होने चीए साफ सुत्री होने चीए सबसे पहले तो यहां पूरी आप देख रहे होंगे एक तिनका एक अंकड आपको नहीं तरावी होती है और शाही इमाम के अंडर में जो है शाही इमाम साब जो है उनके अंडर में तरावी पढ़ाई जाती है और तरावी पढ़ाने वाले इमाम साब को वही अपॉइंट करते हैं यह उन्हीं की जिम्मदारी होती है और पूरी तरीके से तैयारिया है रोजे के ताइम पे यहां रोजा खुलवाया जाता है. तमाँ पबलिक रहती है. भार से आई हुए सेनानी होती है. वो वो सब लोगों को यह पता है क्हेरोजा यहां घुल जाता है. खाना वगरा रोजे का पूरा मुکंम्मल इंतिया जाती है. इस बार एस्लामिया लोकल एजनसी की तरफ से इफ़ारी के लिए खास इन्तिजाम किये गए गारे. किया कुछ ऐसे इन्तिजाम है, जो लोगों को इफ़ारी के लिए, इस बार उस संख्या को तीन गुना बढ़ा के कर दिया गया है तक्रीबन कितनी बली संख्या में यहां पर लोग इफ्तारी करते हैं और तरावी की नमास पड़ी जाती है देखी जी हमारा इफ्तारी का इंतिजाम तो लगबग पांसो लोगों की आसपास का रहता है उसमें जितने आजाएं लेकिन इस बार उमें जिती सो दिन रहता है शाशन पिरशाशन बड़ी मुस्टेदी से काम कर रहा है और अभी भी नौद और गए और रम्जान एक साथ शुरू होय은 तो कहीं किसी तरीके की कोई विब़स्टा भंग नहीं है साशन पिर शाशन बहुत अच्छी तरीके दे काम कर रहा है और हम सब पूरी तरीके दे सहमत हैं उसे देखा आपने ये थे हमारे साथ मुहम्मद फैसल इनका साफ तोर से कहना है इसलामिय लोकल एजन्सी की तरफ से यहां पर इफ्तारी के लिए खास इंतिजाम किये गए हैं इसके बाद भी परजन संटुस्त नहीं हुए बता दें की परजन आरोपियों की गिरफतारी और उनके घरों पर बुल्डोजर चलाने की जिद पर अले हुए पूस्माटम कराने आये परिजनों ने कोतवाली देहात के लखनाव हर्दोई हाईवे को जाम कर दिया जिसके बाद सदर और सीयो सिटी ने समझाने के बाद प्रयास के बाद कहीं जागे पर जन्माने वहीं बता दें कि उच रिक्षार राज्य मंतरी जजनी तिवारी ने कड़ी करवाई का आस्वासन देगा जाम खुलवाया छोड़ा नहीं जाएगा सकत से सकत करवाई होगी है कि जिन आरोपियों ने हत्या किये वह बहुत आरोपी गिरिपतार किये जाए उनको फासी दी जाए और मकानों पर बिल्डोजा चलाया जाए जबकि हम लोगों की बात नहीं सुन रही उनके मकान बचाय जा रहे हमारा भ लगनों के अली गंज स्थिद आईएचेम कालेज में नीमित अहार में मिलेट्स श्री अन पर संगोश्टी का आउजन किया गया है बतादे की मोटा अनाच के उत्पादन और उप्यों को बढ़ावा देने के लिए इंतरास्ती पोशक अनाच वर्ष गोशित किया गया है ज अधि अपने स्वास्त को ठीक रखना है तो खान पान में मोटे अनाच को समलित करने पर जोड़ दें यह कहना चाते हैं सबसे पहले तो I should congratulate कि इन लोगों ने इस तरह की समिनार का आयोजन किया क्योंकि यह जित्ते भी यह मिलिट्स है यह जुश्री अन है यह हमेशा से हिंदुस्तान के टाइट का पार्ट रखा है लेकिन पीच में चुकि हम अपने वेस्टनाइज होने के कि इनको नुट्रिशन की कमी नहीं होने वाए और तो आत्मी इसके इंपोर्टेस नहीं समझता था लेकिन दीर दीरे हमको यह समझ में आया है कि जो हमारा ओरिजन था जो हमारा अक्चुल सेल्फ था वो यही है और यह अब हिंदुस्तान इस पोजिशन में आगया है कि और अधर हम लोग अपने खाने पीने में मिलेट्स को ले लेगे और जैसा हमको पता है कि वल्च 2023 इंटरनाशनल मिलेट्वेर के रूप में मनाया जा रहा है जब से जादा दरोरी इसकी जागरूस्ताने मैं अ니다 इसके अंदर बहुत nutritional value है और बहुत सारी बिमारियों से हमारी सुरक्षा हो सकती है जैसे शुगर, बहुत सारी बिमारियां जैसे हार्ट की बिमारी है, अबेसिटी है, इस सब बिमारियों से हमारी सुरक्षा हो सकती है जिया अन्य वशकर आज हमारे हैं एक सेमिणार है जिसके अंदर हम मिलिट वेस् है जो की इंट्रनेशनल एरोग्मिलेट 2023 पारसरकार ने जो स्टार्ट के है और हम अलग-अलग परकार के सेमिणार कर रहे हैं खान पान बना खान पान के जितना लिकाम है वो बणा रहे है और अलग अलग 51 जीजे जो जो आंधि बाजरा जितना बहुत चीज है जो क जीज से मोटा आना इंज znaj करकांट टे हैं वह सारी चीजे करता Ł यह मिलिट साबले सप्प्राइज के अंदर हमने जॉआर का यूज किया है मक्खन, जॉआर और वीच में अंदर क्रैनबरी जूस आता है उसको हमने जेलेटनाइज करके उसके अंदर पिलिंग डालने जली बनाके आगे हमारे पास रागी जो हमारे कोटा नाज होता है उसके इसके अंदर हमने दुबारा से जॉआर चावल और दाल इसको मिलाके अप्पे बनाया है उसको यूज किया है आज का कारिक्रम है अड़प्शन आफ मिलेट्स इन डाइट्स तो इसी क्रम पे हम जो कारिक्रम कर रहे हैं तो यह कारिक्रम में हमारा परिख्या चलते हुए भ ने को लाके सामिल कर गया है और इसके लिए हमें सSercrates की बड़े बड़े स्था से जो ब को बुलाया है तो उनका बहात्व की माध्यों मैं उनका प्रेजróं का वीडियो देखाने का माध्यम पर हमें बच्चों को आफट08 देने के लिए कोशिश कर रहे हैं और हमारा जो प्राक्टिस यहां पर है और उसका बिधी भी दिया गया है यह सब हमारे समस्ता में स्टाफ वर स्टुटिस के पर है यह होटल मैनेजमेंट इसट्यूट लखनौ में एक पिछले वर्ष से जब से इंटरनाशनल इयर ऑफ मिलेट भुशित हुआ है व्यू और उन की तरफ से जिसमें प्रदान मंतरी शरी मोदी जी का बहुत बड़ा योग लान है जिनों ने इसको प्रमोट किया और पूरा के कलेंडर बनाया और उसमें हर दिन हर एक हफ्ता कुछ न कुछ तो प्रोग्राम हमने किया जिसमें हमने अपने स्टुडेंट्स को ही नहीं बलकि जो आम जनता है उस तक भी अपनी बातें पहुंचाएं फिला हुतर प्रदेश की खबरों बस इतना है देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते है रहे प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार